बुककर खरगोश एक था खरगोश एक नमबर का भुककर वो बहुत खाता था और सोता रहता था हमेशा खाता दिन रात खाता रहता था इतना खाता था फिर भी संतुष्ट नहीं होता था एक बार क्या हुआ कि सभी खरगोश मटर के खेत में घोसे सभी ने जल्दी जल्दी खाना खा लिया पर अपने इस भुककर खरगोश का खाना फतम ही नहीं हो रहा था एक खरगोश ने उसे कहा ये जल्दी चलना नहीं तो खेत का मालिक हमें देख लेगा और हमें पत्थरों से मारेगा भुककड खरगोश बोला अरे रुक रे और खाता हूँ न बड़ी सी डकार लेता हूँ और फिर हम चलेंगे भुककड खरगोश भकर भकर खाने लगा इस पर दूसरा खरगोश फिर बोला ए जल्दी करना वो देख टेकड़ी के उपर से खेत का मालिक आता हुआ दिख रहा है इस पर भुककड खरगोश बोला अरे ठीक है रे अभी खेत तक तो नहीं पहुचा ना खाने देना मुझे जरा और थोड़ा खाता हूँ बड़ी सी डकार लेता हूँ और फिर हम चलेंगे देखते देखते खेत का मालिक खेत में आ गया सभी खरगोश चिल्लाने लगे भागो भागो खेत का मालिक आ गया सभी खरगोश दोड़ने लगे बटा फट लंबी लंबी चलांगे मारने लगे बुककड खरगोश के बारा बज गे उसका नजोर से भागते बन रहा था और ना ही लंबी छलांगे मारते बन रहा था सभी खरगोश खेत की मेड के उपर से कूद कूद कर जा रहे थे भुककड खरगोश ने भी कुदने की कोशिश की पर उसका पेट इतना भारी हुआ था कि वो काटेदार मेड में ही गिर गया उसको बहुत काटे चुभे उतने में खेत का मालेक हाथ में डंडा लेकर आया उसने वो डंडा उठाया और भुकड़ खरगोश को दे मारा वो खरगोश के पैरों में लगा फिर लंगड़ाते लंगड़ाते भुकड़ खरगोश जैसे तैसे भागने लगा थोड़ी देर में उसका घर आया हुश बच गया ऐसा सूचकर वो धीरे धीरे चलने लगा उतने में वहाँ एक सियार दोड़ कर आया बाकी के खरगोश जट से घर में गुश गये भुकड़ खरगोश पीछे रह गया वो भी घर में गुशने लगा पर उसका पेट खा खा कर इतना फूल गया था कि वो घर के अंदर ही नहीं गुश पाया वो दर्वाजे पर ही अटक गया अंदर से सभी खरगोश उसे अंदर खीचने लगे बाहर से सियार उसकी पूँच पकड़ कर उसे बाहर खीचने लगा भुकड़ खरगोश चिलाने लगा, रोने लगा पर सियार ने उसकी पूँच नहीं छोड़ी आखिर में भुकड खरगोश की पूँच ही कटके निकल गई और सियार धडाम से पिछे गिर गया सभी खरगोशों ने भुकड खरगोश को जैसे तैसे घर के अंदर खीच लाया बेचारा खरगोश उसका भुकड पन उसे ही रास नहीं आया जान पर ही बनाई थी पर पूँच ने कीमत चुकाई